Elvish Yadav जो किसी न किसी मुद्दे की वजह से कंट्रोवर्सी में फंस जाते हैं, वो सोशल मीडिया या फिर अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए अपनी बात ज़रूर रखते हैं। काफ़ी टाइम से एलविश पर कई सारे बड़े सवाल भी खड़े हो रहे हैं। कभी स्नेक वेनम केस को लेकर तो कभी मैक्सटर्न या मनीषा रानी के साथ अनबन को लेकर। अब इसी बीच एलविश ने बीती रात एक वीडियो Instagram स्टोरी पर शेयर किया है, तो उसके साथ उन्होंने जो लाइन लिखी है, ऐसा लग रहा है कि वो कोई मैसेज किसी को देना चाह रहे हैं। वेल, Elvish Yadav ने जो वीडियो शेयर किया है उसमें देखने के लिए मिल रही है बहुत सारी भीड़। इतनी भीड़ की चलने की जगह तक दिखाई नहीं दे रही है। वहीं एलविश के आसपास बहुत लोग खड़े हैं। इस वीडियो को शेयर करते हुए एलविश ने लिखा, यहाँ बराबरी कैसे करोगे? इसके साथ एलविश ने स्माइली फेस भी शेयर किया है। आपको बता दें कि एलविश इसके ज़रिए क्या मैसेज देना चाहते हैं ये तो वही बता सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर Fans जो है वो ये अनुमान लगा रहे हैं कि हो सकता है कि अपने कॉम्पिटिटर्स या फिर उन्हें लेकर नेगेटिव कमेंट्स करने वालों को एलविश ये सारी बातें कह रहे हैं। आपको बता दें, हाल ही में एलविश ने एक इंटरव्यू में स्नेक वेनम केस पर बातचीत की। उन्होंने इंटरव्यू के दौरान कहा कि वो जो वीडियो था जो आप सभी लोगों ने देखा कि मेरे गले पर सांप है, उसकी सच्चाई ये है कि एक सिंगर है फाजिलपुरिया, उन्होंने लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल गाना गाया है। उनका एक और गाना है बत्तीस बोरे, आप यूट्यूब पर देख सकते हो। अगर आपने वो गाना देखा हो तो उसमें कुछ सीन्स हैं सांप के साथ। तो जो वीडियो आपने देखा जिसमें मेरे गले पर सांप है वो मेरे व्लॉग या बीटीएस सीन्स का ही है, बिहाइंड द सीन्स जो कि गाने के दौरान के थे। वेल, आपका Elvish Yadav के शेयर के इस वीडियो पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।